साथियों क्या आप ये कह सकते हैं कि आपकी किड्नी स्वस्त है क्या आप ये जानते हैं कि जब किड्नी में खराबी आनी शुरू होती है तो उसके लक्षन क्या होते हैं आपको कैसे पता चले कि आपकी किड्नी में दिक्कत हो रही है इसे डॉक्टर को फौरण दिखाना चाह अज़ना आज हम सब के लिए बहुत सरूरी है वो इसलिए क्योंकि ये रिपोर्ट सीधे हमारी किड्नी से जड़ी हुई है साथियो इस रिपोर्ट के जरी हम आपको बता ही है कि किड्नी डैमेज होने से पहले क्या क्या संकेत देती है ताकि हम और आप इन संकेतों को पहचान कर किड्नी डैमेज होने से पहले ही उसका इलाज कर सके नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अरित्ते चौहान और मेरा मकसद है आपको स्वस्त रखना था कि आपके चेहरे पर हमेशा बनी रहे मुसका दोस्तों अगर आप थोड़ा चलने से या फिर सीडियां चड़ने में ठका होने लग जाते हैं, टॉक्सिंस मतलब वेस्ट माडियें, किड्नी की बीमारी से पीडित लोगों को बहुत जल्दी ठकान महसुस होना शुरू होने लगते हैं, साथिसाथ थोड़ा सा चलने पर कमजोरी सी महसूस होती है, किड्नी की बीमारी की वज़े से अनीमय, अब मैं आपको kidney damage होने का दूसरा लक्षन बदाता हूँ दोस्तों अगर आपको नीद ना आने की समस्या हो रही है तो इसे नजरंदाज बिलकुल मत किजिए क्योंकि ये भी kidney damage होने से पहले नीद ना आना ये kidney damage होने का लक्षन हो सकता है जब kidney ठीक से blood को filter नहीं करती तो शरीर की गंदगी बाहर नहीं निकल पाती है इससे problem क्या होती है? इससे नीद आने में मुश्किल होती है मुटापा और chronic kidney की बिमारी का जो खत्रा है वो बढ़ जाता है साथियों, सर्दियों में अक्सर skin का dry हो जाना या फिर skin पर खुजली होना ये भी एक आम बात है लेकिन अगर ये समस्या लंबे समय तक बनी रहती है तो ये आपके kidney damage होने का लक्षन हो सकती है जब kidney में minerals, पोशक तत्व की कमी होने लगती है तो skin dry होने लगती है साथ ही हमारे शरीर पर खुजनी होनी शुरू हो जाती है अगर आपको अपनी skin पर ऐसे लक्षन दिखाई दे रहे हैं तो इसे बिल्कुल भी नजरंदाज न करें ये kidney damage होने का लक्षन हो सकता है क्योंकि इस तरीकी की बीमारी में kidney के जो filters है वो damaged हो जाती है जिसके कारण पेशाब करने के इच्छा बार बार हमें महसूस होती है कई बार पुर्शों में urinary infection या बढ़ा हुआ prostate भी इसका संकेत हो सकता है साथ ही एक बड़ी बार पेशाब में खून आने की समस्या भी हो सकती है क्योंकि kidney urine को filter करती है blood से पानी को अलग करने का काम करती है जब kidney सही से काम नहीं कर पाती ही तो पेशाब में खून आने की समस्या शुरू हो जाती है साथ ही जब kidney damage होने लगती है तो वो बहुत सारा protein जमा करके toilet को सप्लाई करती है जिसकी वज़े से toilet में जागदार urine आना एक तरीके से शुरू हो जाता है urine में जब बुलबुले आने लगी जागदार होना शुरू हो जाए तो समझ लीजिए कि आपके urine में protein बढ़ गया है और kidney damage होने की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप इस समस्या को बिलकुल नजरंदाज ना करें इसके माइने बहुत साफ हैं कि आपके kidney negative हो रही है उसमें कुछ ना कुछ प्राब्लम्स आनी शुरू हो गई है और आपको तुरंत डॉक्टर से संपर करना जाए दोस्तो इस report को देखने के बाद मुझे पुरी उम्मीद है कि आप kidney damage होने के जो सुरुवाते लक्षण है वो आप समझ गए होगे साथियो ज्यादतर लोग kidney damage होने की समस्या के लक्षणों को पहचान नहीं पाते या फिर नजरंदाज कर देते हैं अगर आपको इन सभी लक्षणों में से कोई सभी लक्षण दिखाई दे रहा है तो आप इसे हलके में मत लाए वरना आपको गंभीर विमारी का सामना करना पर सकता है दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको यकिनी तोर पर अच्छी लगी होगी आपके लिए लाबकारी है ये जानकारी लेहाजा बहुत जरूरी है कि आप इस वीडियो को सोचें समझें और अपने जहन में रखें इन सारे लक्षणों को और हाँ इस जानकारी को अब ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक शेर भी करें ताकि उन्हें भी इस बारे में पता लग सकें और हाँ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने मन को कोई बात हमारे साथ साजा कर सकते हैं उसके लिए आप कॉमेंट बॉक्स में जाईए और कॉमेंट लिख दीजी और इस वीडियो के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है दोश्टे इसी तरीके के वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बहुत बहुत शुक्रिया